नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का lakshya के top ten daily current affair series में। आज 19 अक्टूबर है और आज हम 10 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे जो डेली current affairs से जुड़े हुए होते थे। इससे पहले हम पहले प्रश्न पर चले, देख लेते हैं पिछली वीडियो के अंदर पूछे गए प्रश्न का उत्तर क्या होगा। तो प्रश्न था कि हाल ही में सुर्खियों में रहा कंवल टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? तो असम, झारखंड, तेलंगाना या आंध्र प्रदेश। तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर होगा तेलंगाना। तेलंगाना राज्य में स्थित है कंवल टाइगर रिजर्व। जिन लोगों ने भी कंवल टाइगर रिजर्व तेलंगाना राज्य में बताया है उन सभी का आंसर बिल्कुल सही है। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है कि आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तेरह अक्टूबर, चौदह अक्टूबर, पंद्रह अक्टूबर या सोलह अक्टूबर। तो इसका आंसर क्या होगा? तेरह अक्टूबर को। तो आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल तेरह अक्टूबर को विश्व स्तर पर मनाया जाता है। और आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस पहली बार जो मनाया गया था वो नाइनटीन एटी नाइन में मनाया गया था। तो संयुक्त राष्ट्र आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्यालय दुनिया भर के जोखिम की स्थिति की जांच करने के लिए हर दो साल में विचारकों, विशेषज्ञों, चिकित्सकों और नवप्रवर्तकों के लिए काम करता है। इसी के साथ ही चलते हैं वीडियो के अगले और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न पर। कि अगला प्रश्न है, सुर्खियों में रही डिपोर बिल किस राज्य में स्थित है? बिहार, तमिलनाडु, मणिपुर या असम? तो इसका उत्तर क्या होगा दोस्तों? आंसर होगा असम। डिपोर बिल बहुत ही महत्वपूर्ण रामसर साइट है। तो अभी हाल ही में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने गुवाहाटी में, गुवाहाटी के दक्षिण पश्चिम किनारे पर स्थित डिपोर बिल वन्यजीव अभ्यारण्य को पर्यावरणीय संवेदनशील क्षेत्र के रूप में अधिसूचित किया है, यानी कि इको इकोलॉजिकल या एनवायरमेंटल सेंसिटिव जोन के रूप में इसे घोषित किया है किसे? डिपोरविल वन्यजीव अभ्यारण्य को, जो कि असम में है। डिपोरविल ताजे पानी की झील है जहां अतिक्रमण के कारण इसके क्षेत्र में लगातार कमी हो रही है। डिपोरविल असम की एक रामसर साइट है जो महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्र के रूप में भी प्रसिद्ध है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अंतर्गत पारिस्थितिक संवेदनशील क्षेत्र घोषित किए जाते हैं। तो डिपोरविल किस राज्य में है? असम राज्य में। तो इसी के साथ चलते हैं अगले और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न पर कि किस संस्थान ने scientific advisory group for the origin of novel pathogen का गठन किया है? डब्ल्यू एच ओ, विश्व स्वास्थ्य, विश्व बैंक, I am F या इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर होगा डब्ल्यू एच ओ, विश्व स्वास्थ्य संगठन, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के महानिदेशक ने scientific advisory group for the origins on novel pathogen की स्थापना की है।
यह सचिवालय को उभरते और फिर से उभरते रोगजनकों, यह सचिवालय उभरते और फिर से उभरते रोगजनकों पर तकनीकी और वैज्ञानिक विचारों पर सलाह देगा। इसके साथ ही यह भारतीय महामारी विज्ञानी डॉक्टर रमन गंगा खेड़कर कोविड नाइन्टीन महामारी की महामारी की उत्पत्ति पर शोध कार्य करने के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन के वैज्ञानिक सलाहकार समूह का हिस्सा होंगे। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन की बात करें तो इसकी स्थापना 7 अप्रैल 1948 को की गई थी। मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और 7 अप्रैल को प्रतिवर्ष इस विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। सदस्य देशों की संख्या एक सौ चौरानवे है। तो इसी के साथ ही अगला और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न कि हाल ही में किस सार्वजनिक क्षेत्र की इकाई को महारत्न का दर्जा दिया गया है? तो दोस्तों लाइक जरूर करें और शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों के बीच में, ताकि हमारा मनोबल लगातार बढ़ता रहे। तो ऑप्शन है Indian Oil Corporation, Power Finance Corporation, ONGC या सेल। तो इसका उत्तर क्या होगा? Power finance corporation. तो केंद्र सरकार ने पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन को महारत्न का दर्जा दिया है। Power Finance Corporation, ONGC, Indian Oil Corporation, SAIL सहित अन्य के विशिष्ट समूह में शामिल होकर यह दर्जा प्राप्त करने वाली ग्यारहवीं सरकारी स्वामित्व वाली इकाई बन गई है। यानी कि अभी जो महारत्न कंपनियों की संख्या थी अभी तक वह दस थी, अब टोटल कितनी हो गई है? ग्यारह हो गई है। यानी कि टोटल कितने महारत्न कंपनियां हो गई हैं भारत में? अब ग्यारह महारत्न कंपनियां हो गई हैं और ग्यारहवीं कौन है? Power finance corporation. महारत्न का दर्जा उस कंपनी को दिया जाता है जिसने लगातार तीन वर्ष में पाँच हज़ार करोड़ से अधिक का शुद्ध लाभ अर्जित किया है। तीन वर्षों के लिए पच्चीस हज़ार करोड़ का औसत वार्षिक कारोबार या तीन वर्षों के लिए औसत वार्षिक शुद्ध मूल्य पंद्रह हज़ार करोड़ उसका होना चाहिए। तो अगला और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न कि किस जानवर की प्रजाति को ढोले भी कहा जाता है? एशियाई जंगली कुत्ता, मालाबार हिरण, अफ्रीकी हाथी या इनमें से कोई नहीं? तो उत्तर होगा एशियाई जंगली कुत्ता, इसे ढोले कहा जाता था। ढोले यानी कि क्यूओन एल्पाइनस मध्य दक्षिण पूर्व और दक्षिण पूर्व एशिया का मूल निवासी जानवर है। प्रजातियों के अन्य नामों में एशियाई जंगली कुत्ता, भारतीय जंगली कुत्ता, सीटी बजाने वाला कुत्ता, लाल कुत्ता और पहाड़ी भेड़िया शामिल है। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत एक अनुसूची दो में इन प्रजाति को रखा गया है। हाल ही में एक अध्ययन में 114 प्राथमिकता वाली तहसीलों की पहचान की गई है, जहां ढोले या एशियाई जंगली कुत्ते के लिए जनसंख्या कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए आवासों को समेकित किया जा सकता है। यह जानवर पूरे भारत में तीन समूह में पाए जाते हैं, यानी कि पश्चिमी और पूर्वी घाट, मध्य भारत और उत्तर पूर्वी भारत में यह पाए जाते हैं। इसी के साथ ही चलते हैं वीडियो के अगले और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न पर कि हाल ही में कलमकारी चित्रकला सुर्खियों में रही, इस चित्रकला का संबंध किस राज्य से है? ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु या पश्चिम बंगाल? तो इसका उत्तर होगा दोस्तों तमिलनाडु।
हाल ही में तमिलनाडु की करुप्पुर कलमकारी पेंटिंग और कल्ला कुरीची लकड़ी की नक्काशी को भौगोलिक संकेतक यानी कि जीआई टैग प्रदान किया गया। गौरतलब है कि कलमकारी पेंटिंग शुद्ध सूती कपड़े पर की जाती है, जो मुख्य रूप से मंदिरों की छतरी के कवर, बेलनाकार हैंगिंग और रथ कवर के लिए उपयोग होती है। वहीं कल्ला कुरिची लकड़ी की नक्काशी लकड़ी की नक्काशी का एक अनूठा रूप है, जिसमें शिल्पकारों द्वारा पारंपरिक शैलियों के अलंकरण और डिजाइनों का उपयोग किया जाता है। कलमकारी पेंटिंग सत्रहवीं शताब्दी की शुरुआत में नायक शासकों के संरक्षण में विकसित हुई। किन शासकों के संरक्षण में? नायक शासकों के संरक्षण में। इसी के साथ ही बात करें तो एक कला के रूप में कल्ला कोरिची लकड़ी की नक्काशी का विकास तब हुआ जब मदुरै प्राचीन काल में विभिन्न राजशाही शासनों के तहत एक महत्वपूर्ण शहर बना। समय के साथ लकड़ी पर नक्काशी करने वाले शिल्पकार दूसरे शहरों और स्थानों पर चले गए, जहां उन्होंने अपनी एक विशिष्ट शैली विकसित की। तो ये कलमकारी पेंटिंग का एक चित्र है। तो इसी के साथ ही चलते हैं दोस्तों वीडियो के अगले और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न पर कि हाल ही में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का स्थापना दिवस कब मनाया गया? 11 अक्टूबर, 12 अक्टूबर, 13 अक्टूबर या 14 अक्टूबर? तो आंसर क्या होगा दोस्तों? 12 अक्टूबर। तो 12 अक्टूबर को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का 28वां स्थापना दिवस मनाया गया। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग एक स्वतंत्र वैधानिक निकाय है, ध्यान रखना है, वैधानिक निकाय है, संवैधानिक नहीं है, जिसकी स्थापना मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के प्रावधानों के तहत 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में की गई। किस संरक्षण अधिनियम के द्वारा? मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना की गई राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की। मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। यह संविधान द्वारा प्रदत्त मानवाधिकारों जैसे जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार एवं समानता का अधिकार आदि की रक्षा करता है। मुख्य रूप से देखा जाए तो संविधान में ये अधिकार किस भाग में प्रदान किए गए हैं? भाग तीन में। संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकारों की बात की गई है और उन मौलिक अधिकारों में हम जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता अधिकार, समानता का अधिकार इत्यादि अधिकारों को देखते हैं और उनके प्रहरी के रूप में यह कार्य करता है। एनएचआरसी यानी कि नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन एक बहुसदस्यीय संस्था है। इसके अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति द्वारा। प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली एक उच्च स्तरीय समिति की सिफारिश के आधार पर की जाती है। इस समिति की बात करें तो इन्हें इनके पद से केवल तभी हटाया जा सकता है जब सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की जांच में इन पर दुराचार या असमर्थता के आरोप सिद्ध हो गए हों। यानी कि इनके जो सदस्य हैं या अध्यक्ष हैं उनको पद से तभी हटाया जा सकता है जब कोई मामला अगर सरकार के पास पहुंचा है और राष्ट्रपति के पास पहुंचा है और राष्ट्रपति उस मामले की जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट को नियुक्त करते हैं, उच्चतम न्यायालय उस मामले की जांच करता है और ये पाता है कि ये इन्होंने अपराध किया है तो उन्हें पद से हटाया जा सकता है।
इसके अतिरिक्त आयोग में पाँच विशिष्ट विभाग होते हैं: विधि विभाग, जाँच विभाग, नीति अनुसंधान एवं कार्यक्रम विभाग, प्रशिक्षण विभाग और प्रशासन विभाग इसमें पाए जाते हैं। राज्य मानवाधिकार आयोग में अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा, मुख्यमंत्री, राज्य के गृह मंत्री, विधानसभा अध्यक्ष और नेता प्रतिपक्ष के परामर्श से किया जाता है। इसी तरीके से केंद्र की अगर बात करें तो वहाँ प्रधानमंत्री सदस्य होंगे और अध्यक्ष होंगे किसके? समिति के, जिस समिति के सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा यह मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों को नियुक्त किया जाता है। तो प्रधानमंत्री, केंद्रीय गृह मंत्री, विधान लोकसभा के वहाँ पर विपक्ष के नेता होंगे और और नेता पक्ष के होंगे। तो उनके परामर्श से यह जारी किया जाता है या नियुक्ति की जाती है। तो अभी वर्तमान में अगर हम बात करें तो वर्तमान में कौन है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष? अगर हम बात करें तो कौन है? अरुण कुमार मिश्रा, जो कि एक रिटायर्ड जज हैं। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वह रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं। तो इसी के साथ ही अगला प्रश्न चलते हैं। हेनले पासपोर्ट सूचकांक में भारत का क्या स्थान है? बयासी, नब्बे, छियानवे या सौ? तो इसका उत्तर क्या होगा दोस्तों? इसका उत्तर होगा नाइन्टी, इसका उत्तर होगा नाइन्टी, नब्बे। तो अभी भारत का जो हेनले पासपोर्ट सूचकांक जारी हुआ है तो उसमें भारत का स्थान क्या रहा है? नब्बे स्थान रहा है। तो हेनले पासपोर्ट सूचकांक 2021 हाल ही में जारी किया गया था, जिसमें 2020 के सूचकांक की तुलना में भारत की रैंक में छः स्थान की गिरावट आई है। इस वर्ष भारत को नब्बेवें स्थान पर रखा गया है। इस साल जापान और सिंगापुर ने सूची में शीर्ष स्थान हासिल किया है, क्योंकि इनके पासपोर्ट धारकों को विश्व के एक सौ बानवे देशों में वीज़ा मुक्त यात्रा करने की अनुमति दी गई है। जापान ने लगातार तीसरे वर्ष शीर्ष स्थान हासिल किया है। दूसरे स्थान पर दक्षिण कोरिया और जर्मनी रहे हैं। अफगानिस्तान, सीरिया, इराक, यमन और पाकिस्तान सबसे कम शक्तिशाली देशों में शामिल रहे हैं। 2020 में भारत को चौरासीवें स्थान पर रखा गया था, लेकिन 2021 में इसकी स्थिति गिरकर नब्बे स्थान पर आ गई है। भारत के पासपोर्ट धारकों को अट्ठावन देशों में वीज़ा मुक्त यात्रा करने की अनुमति प्रदान है। कितने देशों में? अट्ठावन देशों में वीज़ा मुक्त यात्रा करने की अनुमति प्रदान है, जिसकी वजह से भारत नब्बेवें स्थान पर भारत के पासपोर्ट की शक्ति आती है। इसी के साथ ही अगला और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न की हाल ही में खबरों में रही सेला सुरंग भारत के किस राज्य में स्थित है? हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश या उत्तराखंड? तो इसका उत्तर क्या होगा दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश इसका सही उत्तर होगा। तो अभी हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अरुणाचल प्रदेश के सेला सुरंग के अंतिम सफल विस्फोट में वर्चुअली भाग लिया। इस सुरंग का निर्माण जून 2022 तक पूरा होने की उम्मीद है। सेला सुरंग के 13,000 फीट से अधिक की ऊंचाई पर दुनिया की सबसे ऊँची दो लेन वाली सुरंग होने की उम्मीद है। ठीक है, तेरह हज़ार फीट की ऊंचाई पर दुनिया की सबसे बड़ी दो लेन वाली सुरंग होने की उम्मीद है। किस सुरंग की? सेला सुरंग। इसका निर्माण कार्य बीआरओ यानी कि बाउंड्री रोड ऑर्गेनाइजेशन यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन यानी कि सीमा सड़क संगठन द्वारा किया जा रहा है। यह सुरंग सेला दर्रे से होकर जाती है और अरुणाचल प्रदेश के माध्यम से चीन की सीमा तक की दूरी को 10 किलोमीटर तक कम कर देती है। अगला और अंतिम प्रश्न आज के हमारे वीडियो का कि हाल ही में खबरों में रहा तवांग गदेन नामग्याल लात्सा है किस देश से में स्थित है, यानी कि तवांग मठ के रूप में इसे जाना जाता है कि तवांग मठ किस देश में स्थित है। तो दोस्तों जल्दी से लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के बीच में। ऑप्शंस हैं चीन, म्यांमार, थाईलैंड, भारत। तो तवांग मठ किस देश में स्थित है? भारत में स्थित है। तो तवांग मठ जो कि तिब्बती बौद्ध धर्म का दूसरा सबसे बड़ा मठ है, अरुणाचल प्रदेश के तवांग जिले में स्थित है। भारत ने उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू की हालिया अरुणाचल प्रदेश यात्रा पर चीन की आपत्ति को खारिज कर दिया है। चीन भारतीय नेताओं के अरुणाचल प्रदेश के दौरे को दक्षिण तिब्बत का हिस्सा बताते हुए आपत्ति जताता रहा है। तवांग भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में एक रणनीतिक प्रवेश प्रदान करता है और तिब्बत और ब्रह्मपुत्र नदी घाटी के बीच गलियारे के रूप में एक महत्वपूर्ण बिंदु के रूप में भी कार्य करता है। तो ये थे आज के हमारे दस सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न। आज के वीडियो का अंत में पूछे जाने वाला प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि सुर्खियों में रही अजंता की गुफाएं किस नदी के किनारे स्थित हैं? तो ऑप्शन है गोदावरी नदी, बघोर नदी, वेनगंगा नदी, तुंगभद्रा नदी। तो इस प्रश्न का उत्तर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।